Hello friends, welcome to my YouTube channel unique channel में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो जैसे कि आप लोग ये देख रहे हैं, ये क्या हमारा छत्तीसगढ़ का मैप है और इसमें हमने सरगुजा सरगुजा डिवीज़न को जो है हमने कंप्लीट कर चुका है। उसके बाद हमने बिलासपुर डिवीज़न को भी कंप्लीट कर चुका है। उसके बाद हम आ गए थे हमारे दुर्ग डिवीज़न में और इसमें हमने दो तीन जो ज़िला है उसको भी हमने कंप्लीट कर चुका है। उसको मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों की को कौन कौन सा वो ज़िला है जिसको हमने कंप्लीट कर चुका है। तो सबसे पहले है हमारा कबीरधाम जिसको हमने कंप्लीट कर चुका है। उसके बाद है हमारा बेमेतरा, उसको भी हमने कंप्लीट कर चुका है। उसके बाद है हमारा राजनांदगांव, इसको भी हमने कंप्लीट कर चुका है। तो आज के वीडियो में हमने हम कौन सा जो ज़िला है उसको लेने वाले हैं, हम दुर्ग डिस्ट्रिक्ट को जो है लेने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आ जाते हैं हमारे दुर्ग ज़िले के मैप में। तो तो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग ये देख रहे हैं, ये क्या है हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट का मैप है, ठीक है। तो इसमें हम सबसे पहले क्या देखते थे उसको मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को। सबसे पहले हम इस मैप में देखते थे कि कौन कौन सा जो ज़िला है वो इससे बॉर्डर बनाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इधर पश्चिम की ओर राजनांदगांव से बना रही है, उसके बाद नीचे नीचे और पश्चिम की ओर बलौद है, उसके बाद यहाँ पे है नीचे की ओर धमतरी ज़िले से बना रहा है, उसके बाद है हमारा पश्चिम पूर्व और किससे बना रहा है, रायपुर से बना रहा है। उसके बाद हमारा पूर्व और ऊपरी और किससे बना रहा है, बेमेतरा ज़िले से जो है हमारा ये बॉर्डर बना रहा है, ठीक है। तो ये हमने बॉर्डर को देख लिया। उसके बाद हम क्या देखते थे, नेशनल हाईवे देखते थे, ठीक है। तो नेशनल हाईवे में क्या देखते थे उसको मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को। जैसे कि हमने देखा राजनांदगांव ज़िले से एक नेशनल हाईवे आती है, उसका क्या नाम है, एन एच फिफ्टी थ्री, ठीक है। और ये जो एन एच फिफ्टी थ्री है राजनांदगांव से आती है, फिर दुर्ग होते हुए भिलाई से होते हुए निकल जाती है कहाँ, रायपुर ज़िले में, ठीक है। तो चलिए हमने क्या देख लिया, नेशनल हाईवे को भी हमने अच्छे से देख लिया। तो चलिए आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे, जो कि है प्रशासन हमारा, ठीक है। तो प्रशासन में हम क्या क्या देखते थे आप लोग को पता ही होगा, मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। जैसे कि ये जो आप देख रहे हैं ये क्या है हमारा प्रशासन, ठीक है। तो प्रशासन में हम देखते थे तहसील देखते थे, ठीक, ब्लॉक देखते हैं, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर देखते हैं, जिला मुख्यालय बोल सकते हैं आप लोग। उसके बाद हम देखते थे नगर निगम भी देख लेते थे, ठीक है। तो तहसील यहाँ पे कितने हैं देख सकते हैं आप लोग, यहाँ से तहसील हमारा पाँच है इस ज़िले में, ठीक, और ब्लॉक्स कितने हैं, तीन है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं मैप में कि कौन कौन से जो तहसील है वो पाँच है और कौन कौन से जो ब्लॉक है वो तीन है हमारे। तो चलिए फ्रेंड्स आ जाते हैं हमारे मैप में।
तो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग ये देख रहे हैं हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट का मैप है, ठीक ठीक है। तो हम देख लेते हैं इसमें क्या, तो जैसे कि ये आप लोग देख रहे हैं क्या है हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट का मैप है, ठीक है। तो इसमें मैं सबसे पहले बता देता हूँ आप लोगों को कि तहसील कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो तहसील है हमारा सबसे पहले धमधा, ये क्या है तहसील है। उसके बाद हमारा बोरी है, बोरी ये भी क्या है तहसील है। उसके बाद है हमारा दुर्ग, ये भी क्या है हमारा तहसील है। और भिलाई ये भी क्या है हमारा तहसील है। उसके बाद है पाटन, ये भी क्या है हमारा तहसील है, ठीक है। तो इसमें हम क्या देखते थे, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर या फिर जिला मुख्यालय, उसको मैं बता दे रहा हूँ कौन सा है जिला मुख्यालय है यहाँ का, आप लोग देख सकते हैं रेड डॉट से बना हुआ, ये क्या है हमारा जिला मुख्यालय है, ठीक है। दुर्ग है वो जिला मुख्यालय हमारा क्या है यहाँ का दुर्ग है, ठीक है। और यहाँ पे नगर निगम भी है, उसको भी मैं बता देता हूँ कौन कौन से जो नगर निगम है यहाँ पे है, ठीक है। तो नगर निगम है यहाँ पे दुर्ग भी है नगर निगम, ठीक है, और भिलाई भी यहाँ पे नगर निगम है। उसके बाद है भिलाई चरौंदा भी यहाँ पे है, वो भी क्या है इसी के आसपास में होगा, वो भिलाई चरौंदा नाम का एक जगह है, वो भी क्या है एक हमारा नगर निगम है वो वाला भी। और उसके बाद है रिसाली नाम का एक जगह है रिसाली, वो भी क्या है हमारा नगर निगम है इस डिस्ट्रिक्ट का। तो यहाँ कितने नगर निगम हो गए आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से मैंने नगर निगम को लिखा भी है, तो देख लीजिए आप लोग, दुर्ग है, भिलाई है, फिर भिलाई चरौंदा है, उसके बाद रियाली है, ठीक है, रिसाती रिसाली है, रिसाली सॉरी रिसाली है ना। तो ये क्या हो गए हमारे जो नगर निगम है उसको भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे आ जाते हैं हमारे हिस्ट्री में, ठीक है। तो हिस्ट्री में हम क्या क्या देखते हैं आप लोग को पता ही होगा, हम हमने इतने सारे वीडियो में बनाया चुका है तो आप लोग को पता ही होगा हम क्या क्या देखते हैं। गठन देखते हैं हिस्ट्री में, और क्या देखते हैं पेरेंट डिस्ट्रिक्ट देखते हैं, उसके बाद देखते हैं पुरातात्विक स्थान देखते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स इसका जो ये दुर्ग जिला है वो कब बना है हमारा, 1906 में इसका पूरा कंप्लीट फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है, ये दुर्ग जिले का। उसके बाद हमारा इसका जो ये दुर्ग जिला है वो कौन से ज़िले से अलग होकर बनी है, तो ये कौन सा जिला है हमारा रायपुर ज़िले से अलग होकर क्या बनी है हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट है, वो क्या हुआ फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमने जैसे कि देखा इसका मास मातृ मातृ इसकी मातृ जिला कौन थी, रायपुर थी, ठीक है। मातृ या पेरेंट डिस्ट्रिक्ट आप लोग बोल सकते हो, कौन है हमारा रायपुर है, ठीक है। और इसे 2014 में संभाग बनाया गया। और ये जो दुर्ग हमने संभाग देख रहे हैं इसको क्या है 2014 में इसे इसी को क्या बनाया गया, डिवीज़न या संभाग जो है बनाया गया 2014 में, आप लोग याद रखिएगा, ठीक।
तो ये हो गया हमारा। उसके बाद हम देखते थे, क्या देखते थे, पुरातात्विक स्थान देखते थे। तो इसको चलिए हम देख लेते हैं कौन सा है पुरातात्विक स्थान यहाँ पे। तो तरी घाट यहाँ से प्रसन्न मात्र के स्वर्ण मुद्रा मिले हैं, ठीक है। और ये जो तरी घाट नाम का जगह है वहाँ से क्या मिला हमको, प्रसन्न मात्र के स्वर्ण मुद्रा जो है हमको प्राप्त हुए हैं, ओके। उसके बाद है एक हमारा तरी घाट खारून नदी के तट पर है, ठीक है। और ये जो तरी घाट हम देख रहे हैं जहाँ से हमको स्वर्ण मुद्रा मिली है किसके, प्रसन्न मात्र की, ठीक है। और वो कहाँ पे है, तरी घाट खारून नदी के तट पर है। तो चलिए मैं एक बार मैप में दिखा देता हूँ कि वो तरी घाट कहाँ पे है एग्जैक्ट। तो चलिए आ जाते हैं हमारे मैप में। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख ले होंगे यहाँ पे क्या है, ये रहा, ये क्या है हमारा खारून नदी है जो कि बॉर्डर पर बहती है रायपुर और बेमेतरा और हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पर जो है बहती है। और ये जो आ जाती है हमारे धमतरी में। और ये क्या है हमारा खारून नदी है, ठीक है। और इसी के तट पर ये रहा क्या है, तरी घाट है। और यहीं से हमको स्वर्ण मुद्रा मिले किसके, प्रसन्न मात्र के, ठीक है। तो ये हो गया, हमने इसको भी देख लिए मैप से। तो चलिए फ्रेंड्स आगे आ जाते हैं हमारे आगे के पॉइंट्स पे। तो ये आप लोग को दिख रहा होगा हम कि कौन सा अगला पॉइंट है हमारा। अगला पॉइंट है हमारा ज्योग्राफी, ठीक। तो चलिए देखते हैं ज्योग्राफी हमें हम क्या क्या देखते थे, एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। तो ज्योग्राफी में देखते हैं हम चट्टान देखते हैं, भंडारण देखते हैं, नदी देखते हैं, ठीक है। और उसके बाद और भी चीज़ें देखती हैं अगर होता है तो। उसके बाद चट्टान में हम देखते हैं क्या कौन सा चट्टान यहाँ पे पाया जाता है। तो चट्टान में हमको क्या मिलता है, कड़प्पा चट्टान मिलता है। और यहाँ से हमको क्या प्राप्त होता है, खनिज के रूप में हमको चूना पत्थर जो है हमको मिलता है यहाँ से, ठीक है। और ये चूना पत्थर कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है उसको मैं एक बार आप लोग को बता देता हूँ, ठीक है। ये है कहाँ से प्राप्त होता है, जामुल सेमरिया से होता है, ठीक है। एक हमारा भंडारण क्या है, जामुल सेमरिया है। उसके बाद नंदनी खुंदनी है, उसके बाद है हमारा चुनकट्टा है, उसके बाद है सुलेंद अछोली है, सुलेंद अछोली यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ इधर लिखा है मैंने, सुलेंद अछोली है। उसके बाद है डोर, ठीक है। इन सब जगहों से क्या मिलता है हमको, जो चूना पत्थर वो हमको प्राप्त होता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं क्या है हमारा। आगे है हमारा नदी, ठीक। तो नदी में कौन-कौन सी नदी यहाँ पे देखने को मिलती है हम देख लेते हैं एक बार। एक है हमारा खारून नदी, ये नदी खारून नदी, ये नदी दुर्ग और रायपुर में के बीच सीमा है, ठीक है। और ये जो खारून नदी है ये दुर्ग और रायपुर के बीच सीमा पर बहती है, ठीक है। मैंने पहले ही आप लोगों को दिखा चुका है मैप में कि कौन कहाँ कौन सा सीमा पर बहती है तो ये कौन सी सीमा है? दुर्ग और रायपुर के बीच की सीमा पर क्या है हमारा खारून नदी जो है वो बहती है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं आगे कौन सा नदी है। आगे एक और नदी है, उसका क्या नाम है? शिवनाथ नदी, ठीक। तो ये शिवरा शिव शिवनाथ नदी क्या है? दुर्ग में है और यहाँ मैत्री बाग, ठीक है। शिवनाथ नदी और दुर्ग में है मैत्री बाग, ठीक है। शिवनाथ नदी भी है ये दुर्ग में और क्या है? मैत्री बाग भी है, ठीक है। तो इसको चलिए हम मैप में एक बार देख लेते हैं कि खारून नदी और ये शिवनाथ नदी को, और उसके बाद हम मैत्री बाग को भी एक बार दिखा देते हैं आप लोगों को कि मैप में एग्जैक्ट कहाँ पे हमारा मैत्री बाग। तो चलिए फ्रेंड्स आ जाते हैं हमारे मैप में। तो ये क्या है हमारा दुर्ग डिस्ट्रिक्ट का मैप है, ठीक है। तो इसमें हम देख लेते हैं कि नदी को एक बार देख लेते हैं, उसके बाद हम देख लेंगे वो मैत्री बाग कहाँ पे है। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये वाला हमारा नदी कौन सा है? खारून नदी है, जो कि ये रहा रायपुर और ये क्या है हमारा दुर्ग है। तो उसके बॉर्डर पर क्या है? बह रही है, ठीक है। ये जो खारून नदी है, यहाँ पे लिखा भी है मैंने, तो ये क्या है हमारा खारून नदी। इसके बाद हम एक और नदी देखे थे, वो कौन सी नदी थी? शिवनाथ नदी, ठीक है। तो इसको भी हम एक बार देख लेते हैं कहाँ से आती है। ये जो है बेमेतरा ज़िले से आती है और आ जाती है हमारे दुर्ग ज़िले में। तो ये दुर्ग ज़िले से दुर्ग ज़िले में आ, आने के बाद दुर्ग डिस्ट्रिक्ट से होते हुए कहाँ निकल जाती है हमारे बलौद। ये जो आप लोग देख रहे हैं बलौद ज़िले में जो है ये निकल जाती है। बलौद नहीं यार, ये जो बॉर्डर है ना, बलौद के बॉर्डर के पास से ही निकलती है, ठीक है। ये जो हमारा शिवनाथ नदी है वो। तो हमने नदी को भी देख लिया। उसके बाद हमने एक चीज़ और देखी थी, वो क्या थी हमारी मैत्री बाग, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये दुर्ग के दक्षिण की ओर आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ ये क्या है हमारा मैत्री बाग है, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा कंप्लीट, हमने मैप में इसको देख लिया नदी को। तो चलिए फ्रेंड्स आगे आ जाते हैं हमारे आगे, आगे कौन सा है उसको आगे की पॉइंट्स पे चलिए देखते हैं कौन सी पॉइंट्स है हमारे आगे। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये क्या है हमारा जनजाति जो है पॉइंट है, जनजाति एवं पर्यटन, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम जनजाति को, देखेंगे कि कौन सी जनजाति यहाँ पे निवास करती है। ओके, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे कौन सा जनजाति है जो हमको पाए, हमको देखने के लिए मिलती है, ठीक है। ये जो दुर्ग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे कौन सी जनजाति निवास करती है? गोंड जनजाति है, प्रधान है, उसके बाद बिंझवार है, उसके बाद हलबा, ठीक है। ये जो जनजातियाँ हैं वो कहाँ पे निवास करती हैं? हमारे दुर्ग जो जिला है उसमें जो है ये, ये सब जो जनजाति है वो निवास करती है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं हमारे पर्यटन में। तो ये पर्यटन में क्या चीज़ें हैं उसको हम एक बार दिखा बता देते हैं आप लोगों को। तो पर्यटन में क्या है हमारा, भिलाई के नज़दीक है देवबलौदा, ठीक है, और देवबलौदा है मर्सी शिव मंदिर।
भिलाई के नज़दीक क्या है? देवबलौदा है, ठीक है। भिलाई के नज़दीक है देवबलौदा और यहाँ क्या है? देव देवबलौदा में क्या है? मरसी शिव मंदिर है, ठीक है, आप लोग देख लीजिए। उसके बाद है हमारा बाना बरद को कहते हैं, ठीक है। और ये जो बाना बरद है उसको क्या कहते हैं? गौ तीर्थ बोलते हैं, ठीक है। ये जो बाना बरद हमने देखा देख देख रहे हैं ये क्या है? गौ तीर्थ है, ठीक। और गौ तीर्थ क्या है हमारी? जैसे कि गौ माता की अचानक मृत्यु हो जाती है तो उनका अस्थि विसर्जन होता है वहाँ, ठीक है। और ये जो गौ तीर्थ क्या है हमारा? ये पाना बरद, बाना बरद एक ज, बाना बरद को कहते हैं छत्तीसगढ़ का गौ तीर्थ, ठीक है। बाना बरद एक जगह है, उसको क्या बोलते हैं? छत्तीसगढ़ का गौ तीर्थ बोला जाता है। और ये जो गौ तीर्थ वो क्या है हमारा? गौ माता की जो जैसे कि अचानक मृत्यु हो जाती है या फिर किसी भी कारण जो है मृत्यु हो जाती है तो वहाँ पे जाकर गौ माता की जो है अस्थि को विसर्जन किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो जाता है हमारा कंप्लीट दुर्ग डिस्ट्रिक्ट को हमने एकदम डिटेल में देख लिया। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को किसी भी चीज़ में डाउट होगा तो आप लोग कमेंट में बताइए हम लोगों को, फिर हम लोग आप लोग को बताएंगे फिर। और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए हमारे चैनल को, ताकि आप लोग को नए नए जो अपडेट हैं उसको हम लोग आप लोग को देते रहेंगे छत्तीसगढ़ के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, ये हो जाता है हमारा आज का वीडियो यहीं तक का है। उसके बाद हम कल जो देखेंगे वो अगले ज़िले को देखेंगे जो कि दूर के दुर्ग के बाद है, उसको हम कल के वीडियो में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये चैनल जो है, ये वीडियो जो है मेरी, वो आप लोगों को पसंद आई होगी तो आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और कमेंट भी करिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए ये हो गया हमारा आज का वीडियो ख़त्म।